Press the bell icon on the YouTube app and never miss an.
Khalistan movement के पुन्नू, उनके ऊपर सर वीडियोस पे वीडियोस बना रहे हैं और यकीनन ढूँढने में भी बहुत मेहनत कर रहे होंगे। लेकिन सर अगर हम पुन्नू की बात करें जिसके ऊपर आजकल बड़ी वीडियोस बन रही हैं और बड़ा ढूंढा जा रहा है, और हमारे तो एक दोस्त ने खैर दस हजार डॉलर का भी नाम रखा हुआ है और
खालिस्तानियों, अब तुम्हारे बाप का बाप, तुम्हारा बाप पाकिस्तान और पाकिस्तान का बाप Major Gaurav Arya. अब मेरा पोस्टर देखो दोस्तों, ये हमारा पोस्टर, और इसमें मैं गौरव आर्या एक वादा करता हूं कि ये जो इंसान है ये Khalistani terrorist Gurpatwant Singh Pannun, any information given to law enforcement agencies leading to his arrest and conviction, ठीक है जी, any information given to law enforcement agencies in the US, Canada, UK, wherever this man is floating around, leading to his arrest and conviction, उस बंदे को जो इसका कन्विक्शन करवाएगा, जिसकी इंफॉर्मेशन से इसका कन्विक्शन होगा, जेल जाएगा, उसको Major Gaurav Arya दस हजार यूएस डॉलर देगा या फिर उसके इक्विवेलेंट पाउंड, यूरो, जो भी आप लेना चाहते हैं, कैनेडियन डॉलर, जो भी आपकी मर्जी है।
रोहित निकल ही ना जाए ढूंढने के लिए, तो अ, <laughs> मैंने उसको सुबह कहा भी है तुम निकल मत जाना, तो कह रहे नहीं मैं दस हजार के लिए नहीं जाऊंगा। मैंने अच्छा ठीक है, Major Gaurav के पैसे बच गए। लेकिन
ये करेंगे वो करेंगे, बहुत कुछ उसने बोला उस, उस वीडियो में। वीडियो 5 तारीख का है, उसमें डेट बता रहा है, नो डाउट अबाउट, ठीक है। अब ये मैं नहीं बोल सकता कि ये पहले रिकॉर्ड किया था 5 तारीख के नाम से, तो I don't know, लेकिन हाँ 5 तारीख बोला है उसने। अच्छा, बोल रहा है मैं डरता नहीं हूं, ये भी बोला मैं न्यूज चैनल्स के पीछे बैठे हुए लोगों, वहां पे बैठे हुए शेरों से नहीं डरता हूं, अपने आप को टीवी के पीछे बैठ करके शेर बताते हो, आओ यहाँ बात करो। और डरा इतना हुआ था कि Twitter पे कुछ पाकिस्तानी आईडी दिख रही है, कोई बिलाल नाम से, कोई किसी शौकत नाम से, कोई किसी नाम से पाकिस्तानी आईडीज दिख रही हैं जो इसके वीडियो को शेयर कर रहे हैं। डरा हुआ इतना हुआ था कि ये जो आईडीज हैं इनसे एक दिन पहले बताता, डिक्लेयर करता कि आज शाम 5 बजे मैं यूएन के ऑफिस के बाहर खड़ा हूंगा, जिसको मिलना मिलने, हम खड़े होते हैं वहां पे, हमारे लोग हैं। एक बार डिक्लेयर करता ना, चोरी से चोरों की तरह पहुंचा शाम के टाइम पे, जाकर के वीडियो बनाया 5 मिनट का और वहां से गायब हो गया। पंजाबी में बोला, हिंदी में नहीं बोला, पंजाबी में बोला, ताकि आते जाते लोगों को, वो तो सारे अंग्रेज हैं, उन्हें क्या समझ में आएगा। और उसके नीचे फिर एक।
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। तो आशा करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जैसे कि हम जानते हैं कि आजकल हमारे देश में एक मुद्दा बहुत ही जोरों शोरों से तूल पकड़े हुए है, जो कि है खालिस्तान का। जी हाँ, अब Bharat और खालिस्तान आमने सामने आ चुके हैं और जिसमें हमारे Bharat के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी अजीत डोभाल साहब भी इस मामले में उतर गए हैं। और दूसरी ओर हम सबके फेवरेट Major Gaurav Arya ने तो पन्नू के ऊपर दस हजार डॉलर का इनाम रख दिया है। तो ये वीडियो में आप देखेंगे काफी कुछ आपको खालिस्तान के बारे में पता चलेगा और क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। तो ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और अपने विचार कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय Bharat.
अब दोस्तों मैं आपको एक बात बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा।
जो एयर इंडिया का एयरक्राफ्ट था कनिष्क, जो खालिस्तानियों ने उड़ा दिया था, उसमें कितने कैनेडियन उसमें उनकी जानें गई हैं, कितने कैनेडियन मरे हैं, किस साल को यह वाकया हुआ है, जरा जाइए इंटरनेट पे, एयर इंडिया कनिष्क, ये टाइप करिए जरा। मैं आपको कुछ नहीं बता रहा, डेटा मेरी उंगलियों पे है, मैं आपको कुछ नहीं बता रहा, आप जाके खुद पता लगाइए कि कनिष्क में क्या हुआ था, बम से उड़ाया था खालिस्तानियों ने, क्या हुआ। ये कर रहा है कनाडा खालिस्तानियों के खिलाफ। आपका पूरा जहाज का जहाज, आपका से मतलब था वो एयर इंडिया का, लेकिन उसमें कैनेडियन सिटीजन्स थे, मारे गए। कनाडा ने कुछ नहीं करा, एक दो तीन चार को ये करो, जेल में डालो, ये करो, ऐसे करो, वो तो बल्ले बल्ले बिल्कुल, they have become heroes of Khalistanis. फिर क्या एक्शन लिया आपने? देखो भाई, साफ सीधी बात है, राइट। मैं आपको एक चीज बोलना चाहता हूं, सारे कैनेडियंस को बोलना चाहता हूं, खालिस्तानियों को बोलना चाहता हूं और कैनेडियन सरकार को बोलना चाहता हूं, एक चीज का ध्यान रखना यार। देखो, let's be very honest about it, आज ना कट टू कट सीधी बात कर लेते हैं, गोल गोल डिप्लोमेटिक बात छोड़ दो, कट टू कट बात करते हैं। देखो यार, तुम नहीं करोगे तो हमें करना पड़ेगा, ठीक है। अगर तुम नहीं करोगे तो ये Bharat को करना पड़ेगा। कल फिर चूचू मत करना कि ये हो गया, ये हो गया, ये तो हमारा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के खिलाफ, ये अंग्रेजी मत बोलना बाद में, क्योंकि जब Bharat करेगा फिर तुम ये बोलोगे कि यार ये गलत कर दिया तुमने, तब मत बोलना। और Bharat करेगा, अभी Bharat प्यार से समझा रहा है, कल Bharat मार से समझाएगा, दोनों तरफ से तुम्हें समझना पड़ेगा, राइट। और हमारे पास कई हथियार हैं ये सब करने के लिए, और आज मैं आपको बताता हूं Bharat क्या-क्या कर सकता है इनके खिलाफ। एक तो मैंने बता दिया जो लीगली Bharat कर सकता है, और लीगली Bharat कर भी रहा है और आगे भी करेगा, इसको आगे भी ले जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं, मैं कनाडा की सरकार से मुखातिब हूं, मैं कनाडा की सरकार से जस्टिन ट्रूडो से ये पूछ रहा हूं, अगर आप एक्चुअली चाहते हैं कि आप खतरों के खिलाड़ी खेलें, ठीक है, और टास्क कैसे कंप्लीट करवा रहे हैं आप, खतरों के खिलाड़ी आपको खेलना है तो ठीक है, लेट्स प्ले इट. मैं आपको ये बता रहा हूं, कल कैनेडियन हाई कमीशन के सामने दस पंद्रह हजार की भीड़ इकट्ठा हो गई। अब क्या करेंगे इंडिया में? और हमारे बंदों को तो ऐसे भी फ्रीडम व्रीडम इतना समझ में नहीं आता। जब हमारे यहां भीड़ जो है ना सनक जाती है Bharat में, जब Bharat के ऊपर कोई बात आती है और भीड़ सनक जाती है, फिर ये मत बोलना ओ my God they are entering the Canadian High Commission in New Delhi. ऐसा उत्पात मचाएंगे, भांडे बर्तन फेंक देंगे सड़क पे। तो ये सब मत करो। अब खालिस्तानी इसमें ना, खालिस्तानी मुझे क्या करें, आप जिस तरीके से बोल रहे हो मेजर साहब, आप कनाडा कभी नहीं आ पाओगे, आप सेटल। अबे बेवकूफ आदमी, तुम्हें लगता है मैं, मेरी शक्ल से लगता है कि मुझे मन भी चाहता होगा कनाडा की तरफ देखने का? हाँ, अगर मुझे बुलाएंगे, इज्जत से बुलाएंगे, प्यार से बुलाएंगे, मोहब्बत से बुलाएंगे तो हम देखेंगे, आई विल कंसिडर और आई मे कंसिडर, बट ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। हम हिंदुस्तान में खुश हैं, ट्रैवल करते हैं हिसाब से। जहां पे मेजर को पूरा प्रोटोकॉल मिलता है, मेजर वहीं पे जाता है, वरना हम नहीं जाते कहीं पर, ठीक है। ये अपना स्टाइल है, इस बात का ध्यान रखना। तो ये कनाडा फनाडा की बकवास मत करना मेरे सामने, ठीक है।
चौथी फेल, पांचवी फेल, झूठा सर्टिफिकेट ले जाके कनाडा में उल्टे सीधे काम करते हो और हमें धौंस दिखाते हो। दो कौड़ी के खालिस्तानी सुअर, तुमसे।
आपको वहाँ अमेरिका, कनाडा से बैठ के और इस किस्म की बातें करे, थ्रेट्स करे, आपके पीएम को करे, आपकी कंट्री को करे, तो इसको कहीं से कंट्रोल तो होना चाहिए।
आरजू जी, हमने ये एक पुन्नू एक अकेला आदमी नहीं है, there are many like actors like this जो किसी कंट्री से जो जान, जाने हुए हैं इस, इस कामों को फंड करने के लिए, वहां से फंडिंग आती है उनको और उन्हें ठीक किया जा रहा है। तीन चार तो चले गए बहत्तर हूरों के पास थे तो वो सरदार, लेकिन जाना उनको बहत्तर हूरों के पास ही पड़ा क्योंकि वहीं से उनको सपोर्ट मिल रही थी। तो अब ये है बेचारा,
सर अब ये सर अब ये मत कह दिएगा कि वो पैसा हमने दिया। उसकी वजह ये, एक तरफ आप लोग कहते हैं हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास फ्यूल नहीं है, हम लोग जो है वो आईएमएफ के सामने नाक रगड़ रहे हैं, मतलब एक तरफ आप ये बातें करते हैं, दूसरी तरफ आप लोग कहते हैं हम फंड भी कर रहे हैं।
मैंने तो कहा नहीं।
मतलब आपने कहा नहीं, लेकिन अक्सर एलिगेशन इंडिया की तरफ से ये लगाई जाती है जी पाकिस्तान फंड कर रहा है। अरे हमारे पास मतलब जहर खाने को पैसे नहीं है, आप बताओ इनको कहाँ से फंड करेंगे? आप लोग खुद बताइए।
वैसे तो देखिए आप खातून हैं, फिर भी मुझे एक वर्ड यूज करना पड़ रहा है, दाढ़ी में तिनका। मैंने तो नाम भी नहीं लिया और आपने खुद ही एडमिट कर लिया कि जी ये ऐसे है वैसे है, आप ऐसे बोलेगी वैसे बोलेंगे। <laughs> मैंने तो कुछ बोला भी नहीं है, इसको बोलते हैं दाढ़ी में तिनका। ठीक है, तो अब अब उस मुद्दे पे आते हैं कि टीचर थे, चार में से तीन चले गए बहत्तर हूरों के पास, एक ये है, मुझे लगता है कि चला गया होगा, नहीं गया होगा, बच गया होगा तो चला जाएगा जल्दी से, ज्यादा देर लगेगी नहीं। As far Rohit is concern, yes actually he is not making videos, he is into hiding also, क्योंकि इतनी वीडियोस बना दी हैं कि अगर पिन्नू पुन्नू बचा हुआ है तो वो रोहित को ढूंढ रहा है ये है कौन <laughs> जो मेरे ऊपर इतनी वीडियोस बना रहा है, इतना तो मैं पॉपुलर भी नहीं था जितने मुझे पॉपुलर कर दिया है। <laughs> मेरे मेरी मौत के
मुझे तो लगता है दो दिन और, मुझे तो लगता है सर दो दिन और बनाता रहा तो उसने खुद Bharat आके हथियार डाल देने कि बस ये रोहित की वीडियो रुकवा दें किसी तरीके से, <laughs> मेरे बाप की तौबा आइंदा नहीं करूंगा। तो मुझे लगता है वो ऐसा कुछ बोलने वाला है। लेकिन सर मैंने जी।
एक्चुअली क्या आरजू जी देखिए, ये जो खालिस्तान जो ये बोल रहे हैं ना, खालिस्तान खालिस्तान, <clears throat> ये एक्चुअली कनाडा में बैठ के बोलते हैं, इंडिया में कोई बोलता नहीं है, because यहाँ पर कुछ है ही नहीं।
हम्म। हाँ।
There is zero movement in India.
hmm.
कुछ है जो पांच दस पागल होंगे जो पीछे लग जाते हैं एक बार कि चलो इंपॉर्टेंस मिलती है, you know social media पे आ जाते हैं, टीवी पे आ जाते हैं, उनकी इंटरव्यूज, क्योंकि हमारे पास चैनल इतने हैं, काम तो कुछ है नहीं, चलो इनकी इंटरव्यू ले लो। बट अदरवाइज ग्राउंड पर कोई सपोर्ट नहीं है, कोई वजूद नहीं है इनका।
हम्म।
कनाडा में बैठ के क्यों बोलते हैं उसका रीजन है। मैंने कल भी एक पाकिस्तानी शो के ऊपर बोला था ये चीज कि खाल पाकिस्तान क्या होता है कि इनका नाम देखिए खालिस्तान, तो कनाडा के अंदर बहुत जगह ऐसी हैं जो खाली हैं, तो इन्हें वहां पर खालिस्तान चाहिए। वो कहते हैं खाली जाए तो हमें ये स्थान दे दो, हम यहाँ पर खालिस्तान बना लेंगे। तो ये और, और जो उनका वो प्राइम मिनिस्टर है वो इनकी इनकी मूवमेंट को सपोर्ट भी बड़ा करता है। तो अब वो ट्रूडो मेहरबान है, तो ये भी लगे हैं कि हमें यह खाली स्थान पड़ा है, ये खाली पड़ा स्थान, ये हमें दे दीजिए। तो बेचारे को पता नहीं है कि ये क्या मांग रहे हैं, तो ये चक्कर है और कुछ नहीं है।
नहीं, बिल्कुल।
और आईएसआई टेररिस्ट इस वक्त मिस्टीरियस मौत का शिकार हो रहे हैं।
Bharat में अपने सोशल मीडिया पे कुछ लोग बहुत इररिस्पॉन्सिबल पोस्ट लगा रहे हैं कि अजीत सिंह डोभाल ने करवाया, रॉ ने करवाया। <clears throat> मैंने जहाँ तक देखा है ना अपने इतने तजर्बे में, इतना एक्सपीरियंस जो मेरा है, इसमें ये मैंने देखा है कि आईएसआई तो पूरी दुनिया में दंदनाती फिरती है, हर जगह अपनी एक्टिविटीज़ करती है, लेकिन रॉ कम अज़ कम इस तरह नहीं करती चीज़ें। ख़ास तौर पे दूसरे मुल्कों में, अमेरिका, कनाडा, यूरोप वगैरह में आके इस तरह के काम नहीं करती। रॉ का काम ज़्यादातर इंफॉर्मेशन रिलेटेड होता है। मार कुटाई और ये सब चीज़ें रॉ बहुत ही ना होने के बराबर रॉ की वो पॉलिसी रहती है। इसका ताल्लुक मेन Bharat की सुरक्षा के लिए इंफॉर्मेशन जमा करना और ये सब चीज़ें होती हैं। मैं समझता हूँ ये इनके आपस के झगड़े हैं और आईएसआई का भी एक ये तरीका रहा है हमेशा से कि जो आदमी इनके लिए बेकार हो जाता है उसको ये खुद ही फारिग कर देते हैं कि कल को वो कोई लीकेज ना कर दे या कोई उनके लिए मुसीबत ना बन जाए। तो ये पन्नून भी कुछ ज़्यादा ही लंबी चौड़ी बातें करके नज़रों में बहुत आ गया था। तो।
तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपने वीडियो को अंत तक देखा तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी आपके विचार है इस वीडियो के बारे में, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो जैसे कि आपने देखा कि अब खालिस्तानी दुम दबा के भागने लगे हैं। पिछले दो महीने में काफी सारे खालिस्तानी मारे गए हैं, चाहे वो पाकिस्तान में हो, कनाडा में हो या यूके में हो, और वो भी रहस्यमय तरीके से उनकी मौत की खबर आती है। तो आशा करता हूँ वीडियो में आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट वीडियोस लाते रहेंगे। तो चलिए अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.